हेलो फ्रेंड्स, KUJUR ELECTRICALS में आज आपका फिर से प्यार भरा नमस्कार। आज हम लोग बेसिक बात करेंगे manual automatic stabiliser जो है वो मैनुअल स्टेप अप और स्टेप डाउन में ऑटो कट नहीं हो रहा है। ऐसे सिचुएशन में आपको कहाँ पे ध्यान देना बेसिक ज़रूरी है, उसके बारे में आज संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम लोग लेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका जो लेफ्ट साइड का कवर है उसे हटा देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक माइक्रो कंट्रोलर किट लगी हुई है और एक डीसी किट जो आपका 12 वोल्ट से ऑपरेट होता है वो डीसी किट लगी हुई है, जो आपका आउटपुट रिले को कंट्रोल करती है, जो हाई कट ज़्यादा वोल्टेज आने पर हाई कट कर देती है, जिससे आपके घर में सप्लाई नहीं जाती है। यहाँ देख सकते हैं दो एलईडी बल्ब लगा हुआ है, एक ग्रीन एक रेड। रेड कलर का जो बल्ब है वो कट के लिए है, ताकि आपके घर में जो आउटपुट करंट नहीं जा रहा हो उससे आप रेड बटन रेड बल्ब से आप जान सकते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका जो डीसी किट लगा हुआ है उसे हम लोग खोल लेंगे। ये डीसी किट है, ये मैनुअल और ऑटोमेटिक को छोड़ के आप यहाँ देख सकते हैं मैनुअल स्टेप अप और स्टेप डाउन को कंट्रोल करती है ये किट। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस किट को खोल लेना है। इस किट का काम है आउटपुट रिले को कंट्रोल करना। यदि आपका जो स्टेबलाइजर है वो ऑटो कट नहीं हो रहा है ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई देने के बाद भी, तो आप समझ जाइए कि आपका जो छोटा वाला किट है, जो आउटपुट रिले आप देख सकते हैं यहाँ पे, इस रिले को चेक कर लीजिए, आपका रिले तो जला हुआ नहीं है, ये आउटपुट रिले है। देख लीजिए यहाँ थोड़ा कार्बन आया हुआ है, इसे झाड़ देते हैं। ये रिले बिल्कुल साफ है, इसे जहाँ था वहीं पे डाल देते हैं। देखिए इसका जो सप्लाई है, इस रिले का सप्लाई इस किट के साथ है, देख सकते हैं इस किट के साथ है। सिंपल है, आप बहुत ही आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। इसका न्यूट्रल वायर है, उसे आप चेक कर लीजिए। देखिए ये एक 12 वोल्ट का टेपिंग निकाला गया है, जो कि आपका रेड कलर का वायर यहाँ पे आया हुआ है ट्रांजिस्टर पे। ट्रांजिस्टर पे नहीं आया हुआ है, देखिए ये चला गया है आपका फिल्टर कंडेंसर में, और यहाँ आप देख सकते हैं ये जो वायर है वो रिले में आया हुआ है। तो इस सिस्टम को हम लोग हटा के इसे पूरा आसान तरीका से इसे आज हम लोग रिपेयर करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर जो कचरा है उसे हम लोग मशीन से हटा लेंगे। देखिए काफ़ी गंदा हो चुका है, ये काफ़ी पुराना स्टेबलाइजर है, इसे हम लोग फिर से बनाने का कोशिश कर रहे हैं। तो आप देखिए <clears throat> क्या करना है, ये जो लेग लगा हुआ है स्टेबलाइजर का, इसे खोल के यहाँ आपको 909 या बारह जीरो बारह, ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व या 909 ट्रांसफार्मर आपको लगा लेना है। इससे क्या है कि आपको काम करने में काफ़ी आसानी होगी। देखिए इसे आपको अच्छा तरीका से यहाँ पे टाइट कर देना है। ये क्या काम करेगा, ये आपका आउटपुट वोल्टेज को कंट्रोल करेगा यदि आपके घर में हाई वोल्टेज जा रहा है तब। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसे टाइट कर लेना है। आपका 909 2 एम्पियर का होना चाहिए।
इसे सेट करने के बाद ये जो यहाँ आप देख पा रहे हैं माइक्रो कंट्रोलर किट लगी हुई है, जो नया तरीका से असेंबल किया गया है। ये डीसी किट है जो आपको मार्केट में बाईस रुपये में मिल जाएगा। ठीक है, आपको AC किट नहीं लगाना है, आपको डीसी किट लगाना है। उसके बाद क्या करना है, ट्रांसफार्मर में आप एक साइड देखिएगा बारह जीरो बारह लिखा हुआ है, उसका जो साइड साइड का छोर है उसे आपको डीसी किट में जोड़ देना है। बहुत ही सिंपल तरीका है। देखिए आपका कहाँ चला जाएगा, इसका देखिए ये रेड वायर जो है ये कहाँ गया हुआ है, आपका डायोड में। ठीक है, आप दोनों वायर को डायोड में या कंडेंसर में उल्टा सीधा कुछ भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हम लोग डायोड के एक सिरे पे जोड़ देते हैं। यहाँ क्या करना है, आपको सोल्डिंग कर देना है। उसके बाद सेकंड वायर जो है इसे आपको भी सोल्डिंग कर देना है, कहाँ पे, कंडेंसर पे। ठीक है, देखिए इसे आपको यहाँ पे सोल्डिंग कर देना है। बहुत ही सिंपल तरीका है। उस पुराना किट को आज हम लोग हटा के इस नया किट को उसमें एडजस्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ जो वायर था उसको हम लोग हटा लेते हैं। यहाँ तीन वायर एक न्यूट्रल मिला के आया हुआ है, दो आपका रिले का वायर है। ठीक है, तो चेक कर लीजिए कि कौन सा वायर आपका रिले का है। आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ। इससे सबसे पहले टाई लॉक को हटा देते हैं ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। ब्लैक कलर का जो वायर है, आप देखिए ब्लैक कलर का जो वायर है और रेड कलर और पीला कलर, तीन कलर का वायर आया हुआ है। ठीक है, तीनों कलर का वायर को आपको किस तरीका से जोड़ना है। एक वायर आपका हट जाएगा यहाँ से, काहे कि रिले का दो ही पॉइंट रहता है, बारह बारह वोल्ट या चौबीस वोल्ट का, तो दो पॉइंट है और वायर आया हुआ है तीन, तो एक वायर को आपको काट के हटा देना है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग रिले का दो वायर, रेड कलर और ब्लैक कलर, आप ये जो ट्रांजिस्टर है इसका बीच वाला सिरा, बीच वाला सिरा जहाँ पे है वहीं पे आपको सोल्डिंग कर देना है। यहाँ आपको सिंपल तरीका से सोल्डिंग कर देना है। देखिए, और एक जो है वो आपका कंडेंसर में चला जाएगा, कंडेंसर के नेगेटिव छोर पे आपका चला जाएगा। ये आपका किट का काम खत्म हो गया। इससे आपका जो तीसरा रिला है, इसमें तीन रिले डाले गए हैं, तो तीसरा रिला आपका आउटपुट रिला है, ये कट हो जाएगा इस डीसी किट की मदद से। तो एक वायर यहाँ एक्स्ट्रा जोड़ी गई है, न्यूट्रल वायर। पहले का जो कनेक्शन था वो कुछ अलग था, तो आज हम लोग कुछ अलग कर रहे हैं। इसमें टाई लॉक लगा हुआ है, इस टाई लॉक को हटा देते हैं ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। सबसे पहले इसको हटा देते हैं। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये फाइव के बी का manual automatic stabiliser है। फाइव के बी हो या आपका थ्री के बी हो या दस के बी का हो, <clears throat> सारा ट्रांसफार्मर में इसी प्रकार से वाइंडिंग की जाती है और कनेक्शन जो है वो सारा स्टेपलेजर का सेम रहता है, थोड़ा बहुत अलग रहता है, लेकिन जो आपके पास जो थ्योरी है उस थ्योरी से भी आप बहुत ही आसानी से काम कर सकते हैं। देखिए ये जो वायर है, हम आपको manual automatic stabiliser assemble करने का जो तरीका बताए हैं उसी प्रकार से ये स्टेपलेजर बनाई गई है, लेकिन थोड़ा सा काम करने का तरीका उल्टा है। इधर डीपीडीटी स्विच बनाया गया है इस साइड पे और उस साइड पे आपका डीपीडीटी का पोल को शॉर्ट किया गया है। देखिए इस साइड का ब्लैक कलर वायर, तो ब्लैक कलर वायर को हम आपको बता चुके थे manual automatic stabiliser new बनाने के समय हम आपको बता चुके थे कि यहाँ से आपको कहाँ ले जाना है, एक ट्रांसफार्मर में। एक वायर आपका कहाँ चला जाएगा, ये चला जाएगा आपका ट्रांसफार्मर में। एक सिरा को ट्रांसफार्मर में जोड़ दीजिए, कौन सा ट्रांसफार्मर, बारह जीरो बारह या नाइन जीरो नाइन, दोनों में से कोई भी ट्रांसफार्मर में आपको एक छोर को जोड़ देना है। इसमें आपका एसी करंट जाएगा, स्टेप अप में भी जाएगा और स्टेप डाउन में, दोनों स्थिति में आप एक वायर जो है ये चला जाएगा आपका आउटपुट, जहाँ से आपका आउटपुट करंट सप्लाई जा रहा है। देखिए तीसरा रिला में यहाँ से आपका आउटपुट सप्लाई जा रहा है, यहाँ पे आपको जोड़ देना है। इससे आपको पता चला चल जाएगा कि यदि आपका 909 जो ट्रांसफार्मर है या 12012 ट्रांसफार्मर है उसमें हाई वोल्टेज पड़ने के कारण ये जो आपका डीसी किट है उसमें आपका करंट ज़्यादा सप्लाई होने लगेगा, जिसके वजह से आपका डीसी किट जो है वो आउट आउटपुट को ऑटो कट कर देगा। ठीक है, देखिए ये जुड़ गया है, रिले का दो सिरा जो है आपका 12 वोल्ट का वो जुड़ गया है आपका डीसी किट में। अब आपको क्या करना है, देखिए ये जो न्यूट्रल वायर है, एक न्यूट्रल वायर ट्रांसफार्मर के पीछे तरफ से इनपुट और आउटपुट की ओर जाती है, वहाँ से एक न्यूट्रल वायर निकाला जाता है पूरा कनेक्शन करने के लिए वोल्ट मीटर में और एलईडी बल्ब में सप्लाई देने के लिए। वहाँ पे आपको क्या करना है, बीच से कट करके वहाँ पे आपको बजर जोड़ देना है, एसी बजर हॉर्न। ठीक है, इससे क्या होगा कि आपका जो हाई वोल्टेज आएगा ऑटो कट हो जाने के बाद ये एसी बजर जो है ये हमिंग करने लगेगा, आवाज़ करने लगेगा। तो ये जो बजर है ये एसी बजर है, डीसी बजर नहीं है। आपको जब भी यहाँ पे सप्लाई आप देते हैं एसी बजर को ही जोड़ना है, आपको डीसी बजर को सप्लाई नहीं देना है। ऐसे में आपका बजर जो है, हॉर्न जो है वो उड़ जाएगा। तो आपको मार्केट से एसी बजर खरीदना है। ठीक है, इसको हम लोग न्यूट्रल वायर में सोल्डिंग कर देते हैं और एक जो आपका हॉर्न है वो आपका हाई कट में चला जाएगा, यानी कि रिले का बीच वाला पॉइंट में चला जाएगा, एनओ पे चला जाएगा, नॉर्मल ओपन पे। इससे आपका क्या होगा कि आपका रेड बटन भी जल जाएगा और ये हॉर्न जो है वो आवाज़ करने लगेगा। इसको आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ है सोल्डिंग कर देना है। सोल्डिंग करने का तरीका नहीं है तो आप यहाँ पे नट बोल्ट की मदद से भी टाइट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
देखिए ये सोल्डिंग हो चुका है। अब क्या करना है आपको, फिर से यहाँ हम लोग अब क्या करेंगे, इस डीसी किट को जहाँ पे था वहाँ पे आपको सेट कर देना है। यदि वहाँ पे आप सेट नहीं कर पा रहे हैं तो आपको जहाँ आपको सुविधा लगता है वहीं पे इस डीसी किट को टाई लॉक की मदद से टाइट कर देंगे। लेकिन अभी हम लोग चेक करेंगे वोल्टेज, क्या हम लोग हमारा जो डीसी किट है वो सही काम कर रहा है कि नहीं, हाई वोल्टेज में कट कर रहा है कि नहीं, इसको हम लोग को सबसे पहले जानना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, सबसे पहले जो इस वायर का काम नहीं है उस वायर को हम लोग टाई लॉक कर देते हैं। सबसे पहले इस वायर को हम लोग क्या करेंगे, टाई लॉक कर देंगे। देखिए इस प्रकार से आपको लॉक कर देना है। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम आपके लिए इस तरह का वीडियो बनाते रहते हैं ताकि आपको काम करने में कोई परेशानी ना हो। देखिए आपको टाई लॉक लगा लेना है। हमारे यहाँ ट्रेनिंग भी दिया जाता है, आपको यदि सीखने का ज़रूरत है आप हमारे यहाँ शॉप में भी आके सीख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा जो इससे पहला का पहला वीडियो है उसे आप देख सकते हैं। देखिए हॉर्न को हम लोग यहाँ टाइट कर लेते हैं। अब क्या करना है, टाइट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, वोल्ट मीटर डालेंगे। आउटपुट में क्या करेंगे, वोल्ट मीटर डालेंगे। इससे क्या पता चलेगा कि आपका घर में जो सप्लाई जा रहा है वह कितना वोल्टेज जा रहा है, आपको कितना वोल्टेज में कट करना है। आप कस्टमर से पूछ सकते हैं कि आपको कितना वोल्टेज का ज़रूरत है। और manual automatic stabiliser जो है वो कहाँ पे यूज किया जाता है सबसे ज़्यादा, और फुल ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर कहाँ पे यूज किया जाता है, इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। लेकिन आज सबसे पहले हम लोग इसके बारे में जानेंगे। देखिए वोल्टेज को पूरा डाउन कर लेते हैं, स्टेप अप में कर लेते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ वेरियर से हम लाइन दे देते हैं, ठीक है। यदि आपके पास वेरियर नहीं है तो आप स्टेबलाइजर की मदद से भी काम कर सकते हैं। यदि आप manual automatic stabiliser का काम करते हैं तो वेरियर की ज़रूरत पड़ेगा। देखिए यहाँ से आप राइट इसे घुमाइएगा तो आपका स्टेबलाइजर जो है वो कट हो जाएगा। देखिए 212 वोल्टेज आउटपुट सप्लाई दे रही है, इसको कट कर दिए, ठीक है। लेफ्ट कीजिएगा, उसके बाद आप वोल्टेज और बढ़ाइए, आपको जितना ज़रूरत है उस प्रकार से आप इस प्रीसेट की मदद से आप इसे सेट कर सकते हैं। देखिए 239, अब इसको कट करना है तो क्या करना होगा, आपको इस डीसी किट को पेचकस डाल के बीच में आपको राइट घुमाना पड़ेगा। राइट घुमाइएगा तो क्या होगा, आपका स्टेबलाइजर कट हो जाएगा। देखिए इससे ज़्यादा वोल्टेज आपको सप्लाई नहीं मिल रही है, यानी कि हमारा जो काम है वो 100% सही वर्क कर रहा है। यानी कि आपको हाई कट नहीं हो रहा है तो क्या करना है, एक बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर डालना है, एक डीसी किट डालना है। उसके बाद आपको सेट करना है प्रीसेट की मदद से, ताकि आपका घर में जो है वो आउटपुट सप्लाई ना जाए ज़्यादा। देखिए ये सेट हो चुका है। अब इसको आप ज़्यादा वोल्टेज बढ़ाइएगा तो ये ऑटोमेटिकली है कि ये हाई कट हो जाएगा। इसे कम हो गया, कम में कोई दिक्कत नहीं है। इस प्रकार से आपको सेट करना है। अब देखिए यहाँ पे तो जगह बहुत कम है तो क्या करेंगे, सिंपल है, यहाँ पे आप इसको टाइट कर देंगे।
जगह नहीं रहने के कारण, जगह रहेगा तो आपको अच्छा तरीका से इसे सेट करना है, लेकिन थोड़ा सा जल्दबाजी के कारण हम बहुत स्पीड में वीडियो बना रहे हैं। शायद आपको समझ में नहीं भी आ सकता है, लेकिन आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। यदि आप एक दुकानदार हैं और आप हर एक काम को करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेस्ट है। आप सही तरीका से देखिए, सही तरीका से समझिए। ऐसा नहीं है कि आपका नज़र जो है वो स्टेपलेजर में है, दिमाग कहीं और दौड़ रहा है, हाथ आपका गाल पे पड़ा हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए आप क्या करेंगे, सिंपल इसको सेट कर देंगे। इस प्रकार से high cut step up down problem को आप बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं, फिर से हम आपको बता रहे हैं, यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको काम करने में कोई परेशानी ना हो।